वेलकम बेक दोस्तों आप लोग का स्वागत वापस से इसकी बडी ट्वाइलेट की दुनिया में और आज के दिन हम लोग फाइनली इसकी बडी ट्वाइलेट की मल्टी वर्स की बात करेंगे इसके अंदर नए नए बहुत सारे एपिसोड आए हैं और आज के दिन हम लोग फ चांदार सा मल्टी वर्स स्टार्ट चुका है यहा हा मैं बहुत एक्साइटेड हूं आचा ठीके ओवर एक्टी नहीं करता हूं हम लोग फटे फटे इसे कंटीन्यू करते हैं नाइस यहां पर काफी घमासान फाइट हो रहा है ओ माई गॉड सायद से हम लोग किसी बिल्डिं के अंदर है आएं यह मेरे छोटे से दिमाख में यह सब बाते फिट नहीं हुई हम लोग आसमान में उड कैसे रहे थे आई डोंट नो दोस्तों पर कोई नी हम लोग आगे दिखते हैं यो हम लोग सायद से इस किबिडी के किसी बेस पर अटेक कर रहे हैं मैं बहुत एक्सा कुछर में भी उचाला होता कोई बात नहीं काफी दर्दनाक मौत था हमने उसके सीर को उसके हेलिकॉप्टर के ब्लेड से मार दिया वो खतम हो गया लिटरली ओके हम लोग नीचे लैंड हो चुके हैं सामने के तरफ रहा इस किबिडी बेस थरी ओके ये थर्ड बेस है फर् यहां पर कोई टेली पोल्ट हो के आ चुका है ओ माई गॉड ये क्या क्रियेशन है ओ मैन ये बहुत खतरनाक लग रहा देखने में पर मेरे से कम खतरनाक है ओ तो टीक है लेकिन मैंने पूचा नहीं था ओके दोस्तों ये इसका सकल काफी खतरनाक है पर एक सेकेंड इसकी आ मोए मोए वाला सीन हो गया ओके आगे दिखते है अच्छा हम लोग उसे सूट नहीं कर सकते ओ ओ ओ बेसिकली मैं सब कुछ समझ गया रुको मैं तुम्हें एक्स्प्लेन करता हूं वो जो है बेसिकली आवाज से हमारी पोजीसन को जानता है अच्छा ठीक है मैं अच्छे से एक्स्प्लेन नहीं कर पा रहा हूं बेसिकली वो अंधा है तो वो सिर्फ कान से सुन सकता है और एक सिकेंड मैं वापस से बैक करता हूं यहां देखो बिल्डिंग के पास यह तो सीक्रेट एजेंट है मल्टिवर्स का ओ माई गौड यह सीक्रेट क्लॉक मैन है क्या बात है ओके हमें धीरे धीरे जाना है उसे हमने अवाज कर दिया इसलिए उसे हमारे पोजीशन के बारे में पता चल चुका है यो वो काफी खतरनाक डिस्ट्रक्शन कर रहा है ओ माई गौड ओ माई गौड क्या बात है यह मल्टिवर्स बहुत ज्यादा ओसम है वैसे यह पपी तो टीवी बॉमैन के लिए था ओके चलो भागा जाए यहां से हम लोग यहां से भाग रहे हैं क्योंकि वो वाला जो इसकिबडी मॉंस्टर था वो काफी खतरनाक साबीत हो रहा है तुमने देखा ही यहां पर यह कैमरामैन भी मर चुका है यह सही में बहुत खतरनाक है ओके य निकल ले भाई तुम ठीठीक है मेरे को सीटी बचाने नहीं आता पर यहां पर टाइटन स्पिकर में आ चुका है यार यह अब दो खतरनाक से बॉस में लड़ाई होगी पर दोस्तों यह कितना हाईली अपग्रेड़ेड है यह कितना अपग्रेड़ेड है कास मेरी लाइफ भी अपग्रेड हो पाती मैं बैठाउं किसमत के बरो से ओके अब इन दोनों में खामासान सा फाइट होगा ओल राइट ओल राइट यह फाइट तो आसम अते जारी है यार वैसे आपको क्या लगता है इन दोनों में कौन जीतेगा नीचे कमेंट करके फटा फट से अभी ब ओके ओके बैसिकली मेरे को समझ नहीं आ रहा कौन जीतेगा अभी लड़ाई कफी टकर की हो रही है आल राइट यह बहुत टाइटनी स्पिकर मैन मेरे को तुमसे यह उमीद थी मेरे को लग रहा है तुम जीत जाओगे यार सही में यह बहुत बदसूरत है पर मेरा स्कूल वाला दोस्त इससे भी ज़्यादा बदसूरत है नाइस इसी बात पर लाइक हो जाए अभी तक लाइक न किया हो यह देखो टाइटनी स्पिकर मैन भी लाइक करने को कह रहा है अब तो लाइक करो ओके यह तो मेरी फेवरेट करेक्टर है तीवी वोमेन शो टेश्टी मेरा मतलब सो ब्यूटीफूल शो lug लाईक वाओ पर दोस्तों यह टीवी वोमेन इतनी ब्यूटीफूल है इसे पास से देख के तो दोस्तों हाई हाई मैं पागल हो गया सालो इतने चौटे मारूं है ओल राइट चलो फटब फटब से इसकी बढ़ी की बेस के अंदर जाते हैं साइद से यह बेस लॉक है टीवी वोमेन यह मेरे पास क्यों आ रही है दोस्तो मैं तो दोस्तो जल गया मैं जल के राक हो गया टीवी वोमेन ने किसी का हाथ पकड़ लिया है ओके मैं जो है टीवी वोमेन के साथ इस बेस के अंदर टेलिपोल्ट चुका हूँ टीवी वोमेन किसी और कैमरामेन के साथ है ओल राइट वैसे ये बेस के अंदर तुम लोग देख सकते हो काफी ज़ाद एलार्म बज़ रहा है मेरे ख्याल से इसकिबडी वालों को पहले ही पता चल चुका है कि यहाँ पे कैमरा मैं आ चुके है ओके टीवी वॉमेन तुम्हें मैनर्स नहीं है कि नौक करके जान अची है मैनर्लेस गर्ल कोई बात नहीं मैं तुम्हारी यह सब ना समझी को जेल लूँगा यह कौन है नहीं नहीं मैं इन सब पे सिंपनी करूंगा यह सब भूत जैसी लग रही है टीवी वॉमेनी अच्छी और सुन्दर है ओके यह क्या है यह घोश्ट इसकिबडी है क्या यह क्या भूत इसकिबडी है माई गॉड यह कितना डरावना है सब टीवी वॉमेन की भी हालत खराब हो चुकी है दोस्तों यह तो सो सैड हुआ एक सेकेंड टीवी वॉमेन के नीचे कुछ मैं अच्छे से देखने की कोसिस कर रहा अबै बैंड ओकेई ओकेई हम लोग इस गेट को ओपन करते हैं यह क्या आएं मम्मी यह क्या हो रहा है भाई मैं तो स्किबडी ट्वाइलेट का मल्टी वर्स देखने आया था यह क्या हो रहा है यह क्या है दोस्तों इसका नाम क्या है मेरे ख्याल से ये घोश्ट इसकिबडी है टीवी वो मैन फ्लिज उसे मार दो मुझे तुम पे भरोसा है बाग बाग ये ये क्या हाँ हुआ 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 ये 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 नला हरकत मेरे सामने मत करो ओके यहाँ पे दोस्तों दो सीकریट एज़ेंट आचुके हैं लेफ्ट साइड में है सीकریट एजेंट क्लॉक मैन राइट साइड में सीकریट एजेंट टीवी मैन है क्या बात है ओके इसने हमारी मदद कर दी इसने जो है उस घोश्ट को मार दिया है ओके टीवी वोमेन किसी इसकी बड़ी एपोकलिप्स वाली बुक को पढ़ रही है ओके वो क्या पढ़ रही है वो सब कुछ रीड कर रही है भाई ये कितना तेज पढ़ लेती है इसकैन कम्पलेट वाव वेरी नाइस मैं तो चार दिन में एक पेज भी नहीं पढ़ पाता हूँ दोस्तों अहां इसी वचा से तो अनपढ़ हूँ सकैन कम्पलेट सेंडिंग ओके ये पूरे बुक की कॉपी किसी और को भेज रही है नाइस ओके दोस्तों क्या बात है अगला एपिसोड भी स्टार्ट चुका है ओमाई गॉड हम लोग वेडियो की स्टार्टिंग में मस्त मसीन गण चला रहे है हम लोग फटा फट से आगे दिखते है ये कौन सा जगा है दोस्तों जगत बहुत मस्त लगरा बरफ वाला पर ये देखो हमारे सामने कैमरा हेलिकॉप्टर है मैंने पहली बार एक ऐसा चीज देखा है ओके नाइस नाइस बैटल दोस्तों इस किबडी वालों के पास एरो प्लेन है ओके ओके वाओ हमारे पास तो सेफटी के लिए फैरा सूट भी है तो बेसिकली हमारा हेलिकॉप्टर क्रेस कर गया इसलिए हमने बाहर जम्प लगा दिया हाँ बेसिकली हम लोग दोस्तों हेलिकॉप्टर से दूर भाग रहे हैं जैसे मैं अपने दुखों से ये दूर भागता हूँ बिल्कुल वैसे ही ओके ओमाई गॉड क्या खतरनाक बैटल चल रहा है ओके हमारे पास एक आरपीजी आ चुका है ये देखो ये देखो यहाँ पर ड्रिल मैन है ये दोस्तो ड्रिल मैन बहुत आसम है अगर तुम्हें नहीं पता तो वो किसी भी चीज को बैसिकली ड्रिल कर देता है कि क्या मतलब बहुत गंदा एक्स्प्लेन किया मैने ओके यहाँ पर बैटल गजब की चल रही है ओल राइट हम लोग फटाफट से इसे रिपेयर करते है वो साइद मर रहा है हम लोग उसे ठीक कर रहे है यो चलो यहाँ पर RPG उठाते है निकल नले ओ ये मल्टी वर्स का नया इसकिबडी है ये वाला भी बहुत जहर है दोस्तों ओल राइट आएँ ये क्या है ये मैं तो इसे explain भी नहीं कर पा रहा ये तरह का कार है इसके उपर पठाके लगे है ये असल में है क्या ओके नाइस गाना हम लोग वापस से ये गाना तो मस्त है दोस्तों अब आनले तू किसकी टीम में है इस टीम में की उधर ताली बजा रहा है ओके बबस कर ताली मत बजा ये क्या है मेरे को तो डर लग रहा है देखके ये है क्या ये है क्या हम लोग वहाँ से भाग रहे है वो एक तरह का बुल्डोजर है जो कि किसी को भी बहुत असानी से मार सकता है ओके वो हमारे करीब आ रहा है अब तो इस नल्ले की फट चुकी होगी क्योंकि उसके बीचे टाइटन कैमरा में न आ चुका है चल नल्ले बस कर बहुत कर ली तुमने नो टंकी ओके, ओके क्या होने वाला है अब वो मरने वाला है अहां मैं कुछ ज़्यादा ही खुस हो रहा हूँ दोस्तों आप लोग मेरी खुसी से जलो मत मैं बहुत रियरली ही खुस होता हूँ बस करो टाइटन कैमरा में इतना गंदा मौत मत दो और गंदा मौत दो इससे इस नल्ले को ये वो मर गया काफी ग्रॉस था पर कोई बात नहीं दोस्तों लाइक कर दो इस मौत के लिए आहां मौत के लिए लाइक कर दो तुम लोग ओके ओके यहां पर क्या आ रहा है ओके वो हमारा सीक्रेट बेस था कितना मस्त बेस था ओल राइट यहां से चलो उड़ चलते हैं टाइटन केमरा मैन तुम हमेसा भागते रहते हो जैसे मैं भागता रहता हूँ अपनी लाइफ से दूर बाई दोबे दोस्तों वो नया इसके बड़ी मस्त तो था ओके टोपी को हमने उठाया यह कौन सा जगा है यह कौन सा जगा है अपै बुड़े यह बुड़ा अभी तक जिन्दा है दोस्तों यह बुड़ा वही है जो सब के बीच में बहुत बोलता है यह बुड़े के पास मैगनेट भी है के बात है कितनी गंदी हसी थी और खतम खेल दोस्तों खेल खतम हो गया मेरे ख्याल से कैमरामेन टीम का इन सब के पास पेनीवाईज कलाउन इसकी बड़ी है ओ माई गॉड वह वापस से मैं देखना चाहूंगा ओके यह पेनीवाईज कलाउन इसकी बड़ी है इसके दातों में कीडे जल रहे है ओके यह सारे कलाउन इसकी बड़ी है इसी वज़े से बुड़ा इतना खुस हो रहा है क्योंकि उसे ने ये खतरनाक सा क्लाउन इसकी बड़ी इन्वेंट किया है बुड़ा काफी खुस और आये दोस्तों पर बुड़े मैं तेरे सारे दात को तोड़ दूँगा पता नहीं क्यों तोड़ूँगा बस मन करता है अल राइट दोस्तों इसी के साथ ये मल्टी वर्स के एपिसोड खतम हो जाते हैं इसके आगे भी बहुत सारे एपिसोड है अगर आप लोग चाते हो तो मैं उन सारे एपिसोड को भी चेक आउट करूँगा अल राइट मेरे प्यारे दोस्तों मेरे ख्याल से आपको स्किपडी ट्वाइलेट की ये सांदार सी मल्टी वर्स बहुत ज़ादा पसंद आयोगी मेरे को अपनी लाइफ तो पसंद नहीं आती पर मेरे को ये मल्टी वर्स हाँ सही मैं बहुत पसंद आया आप लोग इसका अगला पाल चाहते हो तो नीचे कमेंट करके बताना पाल तब तक के लिए पीस है